नमस्कार दोस्तों, Digital India Tech में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं Electronic mechanic के mock test नंबर 17 के बारे में, जिसमें मैं आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आया हूं। तो दोस्तों पूरे सेट को लगाइए और साथ में आपके जितने नंबर बनते हैं प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए। इसके साथ ही दोस्तों इससे पहले के 16 mock test की वीडियो मैं बना चुका हूँ, जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखे हैं उनके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दे दिया है, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। अदरवाइज़ मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर आप mock test की वीडियो और टेक्निकल सेक्शंस की वीडियो भी देख सकते हैं। तो दोस्तों अभी तक जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, differential amplifier are used in. जो डिफरेंशियल एम्पलीफायर होते हैं उनका किस में हम यूज़ करते हैं? तो दोस्तों इसका सही आंसर है फोर्थ, इंस्ट्रूमेंटेशन एम्पलीफायर। जो दोस्तों इंस्ट्रूमेंटेशन एम्पलीफायर होते हैं उनमें हम यूज़ करते हैं डिफरेंशियल एम्पलीफायर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है वेस्टिजियल टाइप मॉड्यूलेशन गिव्स। जो वेस्टिजियल टाइप मॉड्यूलेशन होता है जिसको हम कहते हैं वी एस बी, ये दोस्तों हमारा टीवी सिस्टम में यूज़ होता है। ठीक है, तो इसका दोस्तों यही फ़ायदा है कि ये लो बैंडविड्थ की इसको ज़रूरत होती है, लो बैंडविड्थ ये देता है। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? सेकंड। ठीक है दोस्तों, वेस्टिजियल टाइप मॉड्यूलेशन गिव्स किसका आंसर है? सेकंड वाला, लो बैंडविड्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिकांश जो जनरेटर में होते हैं उसमें जो आउटपुट वोल्टेज है किसके द्वारा इंड्यूस होती है? तो दोस्तों जो उसमें आउटपुट मिलती है वो हमें मिलती है क्षेत्र और आर्मेचर कुंडल के बीच सापेक्षिक गति के कारण। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ आपका सेकंड वाला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, फील्ड और आर्मेचर कॉइल के बीच जो उनकी स्पीड होता है उसके हमें जो आउटपुट मिलती है, आउटपुट वोल्टेज जनरेटर में। तो यहाँ आपका सेकंड आंसर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the oscillator most commonly used in transmitter. कौन सा ऑसिलेटर हम ट्रांसमीटर में हम यूज़ करते हैं? तो दोस्तों इसका सही आंसर है क्रिस्टल ऑसिलेटर, क्योंकि दोस्तों इसकी स्टेबिलिटी अच्छी होती है जिसके कारण इसको ही हम यूज़ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आ S W G use to measure. दोस्तों जो एस डब्ल्यू जी है इसका फुल फॉर्म होता है स्टैंडर्ड वायर गेज, जिसका हम यूज़ करते हैं डायमीटर ऑफ the wire. ठीक है, किसी भी वायर के व्यास को मापने के लिए इसका हम यूज़ करते हैं। तो इसका सही आंसर होगा फर्स्ट वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तापमान के निम्नलिखित में से किस स्केल पर टेम्परेचर जो है कभी भी नेगेटिव नहीं होता? दोस्तों आपको ये बताना है इनमें से टेम्परेचर किस स्केल में कभी भी नेगेटिव नहीं होता। तो दोस्तों आपने नोट की होगी ये बात, केल्विन में कभी भी टेम्परेचर नोट नहीं होता है। ठीक है दोस्तों, तो इसका सही आंसर क्या होगा? केल्विन फोर्थ। केल्विन में कभी भी टेम्परेचर नेगेटिव नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the most effective and quickest way of making a magnet from soft iron is. कौन सा इफेक्टेड एंड क्विकेस्ट वे यानी कि सबसे तेज वे है एक मैग्नेट को बनाने का? तो दोस्तों इसका सही आंसर है placing it inside a coil carrying conductor. ठीक है, जब कोई कोयल कैरिंग कंडक्टर होता है उसके बीच में इसको रख दो तो दोस्तों जो आपका इफेक्ट आता है उसमें मैग्नेटिक इफेक्ट आ जाता है, जिसके कारण वो दोस्तों वो एक मैग्नेट बन जाती है। तो यहाँ पर आपका फर्स्ट आंसर बिल्कुल सही होगा। इसमें क्वेश्चन यही पूछा था, most effective and quickest way of magnet making a magnet from soft iron is by. तो सही आंसर है placing it inside a coil carrying conductor के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन है an ideal transformer no load primary current, तो जिनका रिलेशन क्या होता है दोस्तों, ये होता है lag behind B P by 90। ये दोस्तों जो वोल्टेज से 90 डिग्री लैग करती है, यानी कि पश्चिगामी होती है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है Fermi level of extrinsic semiconductor depends on, जो फर्मी लेवल होता है सेमीकंडक्टर में वो किसके बीच में डिपेंड करता है, किस पर लाई करता है। दोस्तों उसमें डोनर एलिमेंट पे भी डिपेंड होता है, इम्प्योरिटी कंसंट्रेशन पे भी होता है और टेम्परेचर पे, ये तीनों पे डिपेंड करता है। तो इसका सही आंसर है ऑल ऑफ दी अबव। ठीक है दोस्तों, फर्मी लेवल का सही आंसर है फोर्थ वाला, इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है when the current through a coil reserve reverse direction then the magnetic field around it. ठीक है दोस्तों, एक करंट है किसी कॉइल में रिवर्स डायरेक्शन में है तो उसमें जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो किस डायरेक्शन में होगा। दोस्तों ये इसका आंसर भी यही होगा फोर्थ, जो मैग्नेटिक फील्ड भी रिवर्स डायरेक्शन में बनेगा। तो यानी कि इसका फोर्थ वाला आंसर आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है by rotating a conductor in a magnetic field the induced EMF will be. ठीक है दोस्तों, the rotating a conductor in a magnetic field, magnetic field में एक कंडक्टर रोटेट कर रहा है तो उसमें जो इंड्यूस ईएमएफ है वो कैसा होगा। दोस्तों वो होगा डायनेमिक टाइप। ठीक है दोस्तों, क्योंकि उसमें जो कंडक्टर है वो रोटेट कर रहा है इसलिए डायनेमिक, डायनेमिक टाइप। अगर जो कंडक्टर वो स्टैटिक यानी कि स्थिर होता, नियत होता तो उस-, तो उसमें जो ईएमएफ बनता है वो दोस्तों होता है स्टैटिक टाइप। फिलहाल इस क्वेश्चन में आपका सेकंड वाला आंसर बिल्कुल सही है, डायनेमिक टाइप। नेक्स्ट क्वेश्चन है if the doping level of a crystal diode is increase. ठीक है, डायोड की डोपिंग लेवल को बढ़ा दिया जाए तो उसकी ब्रेकडाउन वोल्टेज क्या होगा। तो दोस्तों जब भी डोपिंग लेवल बढ़ाते हैं तो उसका ब्रेकडाउन वोल्टेज क्या हो जाता है, कम हो जाता है। सेकंड आंसर आपका बिल्कुल सही होगा, इज डिक्रीज्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है most common application of UJT. जो यूजेटी है इसका मोस्ट कॉमन एप्लीकेशन बताना है। तो दोस्तों UJT as a relaxation oscillator हम यूज़ करते हैं, इसको ये भी बोलते हैं। यूजेटी क्या है, एक रिलैक्सेशन ऑसिलेटर की तरह है। ठीक है दोस्तों, यूजेटी का यूज़ दोस्तों सॉटूथ जो वेव होती है उसको जनरेट में भी करने में भी किया जाता है। आपके नेक्स्ट क्वेश्चन है जो एक मल्टीमीटर द्वारा किसी भी पोलरिटी के साथ एक ट्रायक के टर्मिनल जो एम टी वन और एम टू टी के बीच मापा गया रेजिस्टेंस क्या होता है। दोस्तों जो ट्रायक होता है जिसमें तीन टर्मिनल होते हैं, इस तरह से आप समझ लीजिए। ठीक है दोस्तों, तो जो एम टी वन होता है और ये एम टी टू, इन दोनों टर्मिनलों के बीच में कितना रेजिस्टेंस होता है ये बताना है। दोस्तों इनके बीच में जो रेजिस्टेंस होता है लगभग दस की पावर छः ओम में होता है, यानी कि मेगा ओम में। तो दोस्तों इसका सही आंसर है सेकेंड ओम, लगभग एक ओम से कम। ठीक है, तो अराउंड इतना होता है दस की पावर छः।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है the biggest advantage of E C L, E C L. तो जो ई सी एल का आपको एडवांटेज बताना है, तो ई सी एल का फुल फॉर्म होता है एमीटर कपल्ड लॉजिक, और इसका यूज़ हम करते हैं दोस्तों, ये हाई स्पीड हमें ऑपरेशन देता है। ठीक है दोस्तों, हाई स्पीड ऑपरेशन के लिए हम ई सी एल का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which coded 3 is added to each decimal digit before converting it into equivalent binary. मतलब हम किसमें जो 3 नंबर को हम ऐड करते हैं दोस्तों, ये तो आपको पता होगा एक्सिस 3 जो कि नाम से ही है एक्सिस 3, जब भी हम इसको इक्विवेलेंट बाइनरी में हम चेंज करते हैं तो उसकी डिजिट में हम 3 जोड़ देते हैं। ठीक है, जैसे मान लीजिए आपको 4 का एक्सिस 3 निकालना है तो सबसे पहले 4 के लिए इसमें 3 ऐड कर देंगे 7, अब 7 का बाइनरी कोड निकालेंगे। ठीक है, तो वो होगा इसका एक्सिस 3। तो यहाँ पर फिलहाल इस क्वेश्चन में आपका फर्स्ट आंसर बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the direction of induced E M F can be found by. Induced E M F की जो डायरेक्शन हम किस नियम के द्वारा निकालते हैं दोस्तों, आपको पता होगा ये तो लेंज, लेंज का नियम, लेंज लॉ। तो यहाँ पर आपका सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following circuit element store energy in the form of electromagnetic field. इनमें से कौन सा एलिमेंट है जो एनर्जी को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के रूप में अपनी एनर्जी को स्टोर करता है? तो दोस्तों ये होगा अपना इंडक्टर। इंडक्टर ही होता है जो एनर्जी को इस तरह स्टोर करता है। तो इस यहाँ पर आपका फर्स्ट आंसर बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is passive element. इनमें से आपको बताना है कौन सा पैसिव एलिमेंट होता है। दोस्तों आप ये याद कर लीजिए आर एल सी, ये तीनों कैसे पैसिव एलिमेंट होते हैं, रेजिस्टेंस, ठीक है दोस्तों, और एल आपको पता ही होगा इंडक्टर, और सी क्या है कैपेसिटेंस। तो दोस्तों यहाँ पर आपका सही आंसर होगा फर्स्ट। ठीक है दोस्तों, फर्स्ट वाला आंसर बिल्कुल सही है। ये क्या है, एक पैसिव एलिमेंट। पैसिव एलिमेंट वो होते हैं जो एनर्जी का प्रोड्यूस नहीं कर सकते, यानी कि अपना एम्पलीफिकेशन नहीं कर सकते। ठीक है, तो ऐसे उनको क्या बोलते हैं हम, पैसिव एलिमेंट। यहाँ पर आपका कौन सा आंसर सही है, फर्स्ट वाला कैपेसिटिव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले दोस्तों पिछले मॉक टेस्ट में मैंने एक क्वेश्चन पूछा था कि भारत के किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा हॉस्पिटल बनाया जाएगा। तो दोस्तों उसका सही आंसर है बिहार। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। In R C circuit at time constant the voltage achieve its final maximum value. तो दोस्तों इसका सही आंसर है 5 टाइम। जो आर सी सर्किट में मैक्सिमम टाइम कांस्टेंट होता है वो होता है फाइव टी पर जब पहुँच जाता है। तो फर्स्ट आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी सदिश राशि नहीं है। इनमें से बताना है कौन सी राशि सदिश नहीं है, रेखीय संवेग, कोणीय संवेग, विद्युत क्षेत्र या विद्युत क्षमता। ठीक है दोस्तों, तो इसका सही आंसर है विद्युत क्षमता, इलेक्ट्रिक एफिशिएंसी। ये कोई सदिश राशि नहीं है, ये रैखिक संवेग, कोणीय संवेग, विद्युत क्षेत्र, ये तीनों सदिश राशि होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the minimum spectrum allocation required for W C D M A. ठीक है, इसमें जो आपका फ्रिक्वेंसी का जो स्पेक्ट्रम है किस हिसाब से दिया है, कितनी फ्रिक्वेंसी पर दिया है, तो दोस्तों इसका सही आंसर है 5 मेगा हर्ट्ज़ की जो फ्रिक्वेंसी है वो एलोकेटेड की गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्री एम्पी जो प्री एम्फेसिस होता है उसका यूज़ हम किस लिए करते हैं? Pre emphasis use to improve S N R, ये होता है सिग्नल टू नॉइस रेशियो को इम्प्रूव करने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which type of chopper circuit four chopper and four diode are used. इनमें से किस टाइप में आपके जो फोर चॉपर फोर डायोड यूज़ होते हैं? तो दोस्तों वही होता है टाइप ई सर्किट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, small signal amplifier are also known as, जो स्मॉल सिग्नल एम्पलीफायर होते हैं उनको हम क्या कहते हैं दोस्तों? तो इनको हम कहते हैं लो पावर एम्पलीफायर। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आपका थर्ड वाला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो दोस्तों ये थे आज के 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पूरे सेट को लगाइए और बताइए आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। और दोस्तों आज का आपका क्वेश्चन है, जो आईसी होती है 555 टाइमर आईसी, आपको इसका आंसर बताना है कि इसमें टोटल कितनी पिन होती हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करके बताइए। तो दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।